A turbine operates under steady flow condition. Turbine जो है वह क्या कर स्टेडी फ्लो कंडीशन पे ऑपरेट हो रहा है, receiving steam at the flowing state. जो turbine जो है वह क्या कर रहा है, स्टीम को रिसीव कर रहा है फ्लोइंग स्टेट पे। जो pressure है आपका इनलेट पे 1.2 मेगापास्कल, टेम्परेचर है 180 डिग्री सेल्सियस, enthalpy है 27 eight point eight point kilo joule per K G, velocity है 33.3 metre per second and elevation जो 3 मीटर है। The steam leaves the turbine at the flowing state. और जो स्टीम जो होता है अब turbine से होके अब turbine को लीव कर रहा है, तो उस समय जो pressure है आपका 20 किलो पास्कल, enthalpy है 2512 किलो जूल पर केजी है एंड velocity है 100 metre per second and elevation 0 metre है। Heat is lost to the surrounding at the rate of 0.29 kilo joule per second. उससे जो हीट जो रिलीज हो रहा है वो 0.29 किलो जूल के रेट, किलो जूल पर सेकेंड के रेट से उससे हीट क्या हो रहा है, जो आपके turbine से रिलीज हो रहा है, सराउंडिंग में जा रहा है, ठीक है। If the rate of steam flow through the turbine is 0.42 kilo joule per second, अगर उसमें जो आपका स्टीम की जो फ्लो रेट है turbine में वह 0.42 किलो जूल पर सेकेंड है, तो कह रहा है what is the power output of the turbine in kilowatt. तो कह रहा है तो बताओ कि कितना power output होगा। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, एक turbine बना रहे हैं, ठीक है। This is turbine, ठीक है, this is turbine, okay, this is turbine है, ठीक है। और यहाँ से आपका इन, इन, इनपुट है, इनपुट है, और यहाँ से आपका क्या है, यहाँ से आपका आउटपुट है, ठीक है, इनपुट है और आउटपुट है। और यहाँ पे इनलेट पे जो pressure आपका दिया है कितना दिया है, 1.2 मेगा पास्कल दिया है। टेम्परेचर कितना दिया है आपका 188 डिग्री सेल्सियस दिया है टेम्परेचर, और आपका enthalpy कितना है 2785 किलो जूल, किलो जूल पर केजी दिया है। velocity कितना दिया है 33.3 मीटर पर सेकेंड दिया है। Z1 कितना दिया है, Z1 जो है आपका elevation जो होता है 3 मीटर दिया है। और इस सिस्टम से जो हीट रिलीज हो रहा है D Q by D tau जो टाइम के रेट में दिया है वाट में किलो जूल हीट रिलीज हो रहा है, मतलब सिस्टम से बाहर जा रहा है, तो मीन्स नेगेटिव से जो 0.29 जो होता है किलो जूल पर सेकेंड के रेट से, ओके। और इसमें जो मास फ्लो रेट कर रहा है आपका कितना 0.42 kilo joule KG, KG per second के रेट से, ओके।
और आउटपुट पे जो pressure है तो pressure कितना है, 20 किलो पास्कल है। और enthalpy कितना है आपका 2512 किलो जूल पर केजी है, ठीक है। और we to कितना है आपका 100 मीटर पर सेकेंड है। और जेड टू कितना है आपका 0 है। और मुझे फाइंड आउट करना है डी डब्ल्यू बाई जो होता है डी टाउ की वैल्यू को फाइंड आउट करना है, ठीक है। D W by D tau के वैल्यू को फाइंड आउट करना है। ये आपका क्या है, turbine है, ठीक है, turbine है। तो देखो सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे, स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लगाएंगे। क्या गया, S F E E, steady flow energy equation apply करेंगे फॉर टाइम बेसिस के लिए, क्योंकि वह वर्क जो था टाइम में पूछा, पावर पूछा, तो दिन आपका क्या है वह टाइम बेसिस है, ठीक है, टाइम बेसिस है। टाइम बेसिस के लिए क्या होता है आपका, होता है आपका mass flow rate into H one plus V one square by two plus जो होता है G Z one, G Z one plus होता है D Q by D tau equal to होता है M dash into S two plus V two square by two plus G Z two into plus D W by D tau है, ठीक है। तो आपका जो होता है सबसे पहले जो यहाँ पे जो आपका एनर्जी है ये जूल के रूप में लिखा है, क्या एनर्जी जो होता है जूल के रूप में, लेकिन सभी चीज़ होता है किलो जूल के रूप में लिखा। Then kilo joule के लिए सब यहाँ पे 2000 हो जाएगा आपका, और यहाँ पे 1000 हो गया। अब आपका जो enthalpy है ये भी किलो जूल में हो गया, ये भी जो आपका किलो जूल में हो गया, सभी किलो जूल किलो जूल में एनर्जी के फॉर्म में हो जाएगा, ठीक है। और ये भी किलो जूल के रूप में, किलो जूल पर सेकंड के रूप में, तो इसमें भी 2000 कर देंगे, 1000 से मल्टीप्लाई, इसमें भी 1000 हो जाएगा। Then ये क्या हो गया आपका जो था किलो जूल, पहले था वह एनर्जी था जूल में था, लेकिन अब किलो जूल में हो गया, ठीक है। तो अब वैल्यू को पुट करते हैं। मास कितना दिया था आपका, मास जो है zero point zero point four, zero point जो होता है फोर टू है। एच वन की वैल्यू कितना था, एच वन की वैल्यू था आपका 2785 था। velocity कितना था आपका 33.3 का square by 2000 plus G कितना था 9.81, तो हमको मालूम रहता है स्टेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू कितना होता है 9.81, जेड कितना था 3 था by 1000 plus D Q by D tau, मतलब सिस्टम से हीट रिलीज हो रहा है कि उस सिस्टम में हीट आ रहा है, मतलब इसमें जो तो यहाँ पे सिस्टम से हीट, turbine से हीट रिलीज हो रहा है, तो रिलीज जो रिलीज होगा वो सिस्टम क्या से नेगेटिव से शो करते हैं, तो आपका कितना हो जाएगा 0.29 हो जाएगा, ओके। तो फिर आपका मास फ्लो रेट कितना है 0.42 है, और एस टू कितना है, एस टू की वैल्यू आपका है टू फाइव जो होता है 2512 प्लस we to कितना है, we two hundred है, तो हंड्रेड के स्क्वायर बाई 2000 हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका हो गया G Z one, G nine point eight one, Z one आपका ज़ीरो है तो ज़ीरो बाई वन थाउजेंड हो गया, ठीक है। और मुझे फाइंड आउट करना है D W by D tau, power पूछना है, पावर फाइंड आउट करनी, ठीक है। तो देखो 0.42 जब इसको 2785 हुआ, जब आप इसे सॉल्व करोगे, इसे इस वैल्यू को सॉल्व करोगे तो कितना आपका आएगा, तो आपका आएगा 0.55 होगा। और इस वैल्यू को सॉल्व करोगे तो आपका आएगा 0.029 आएगा, ठीक है। उसके बाद negative of 0.29, okay, then ये 0.42 हो गया और आप इसको कितना आएगा 2512, और इस वैल्यू को सॉल्व करोगे तो आपका कितना आएगा, आपका जो आएगा ये टू फाइव और हंड्रेड का कितना आएगा आपका 5 आएगा। जो आपका जो होता है जब इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो 5 आएगा और 0 से मल्टीप्लाई हो गया तो क्या होगा आपका 0 के 0 आएगा, ठीक है, plus D W by D tau हो गया, ठीक है, D W by D tau. Then अब क्या करो 0.42 हो गया और इस सबको ऐड करोगे तो कितना आपका आएगा two seven eight five point five seven nine minus यहाँ जीरो पॉइंट टू नाइन है equal to zero point four two. जब इसे ऐड करोगे तो आपका 251 कितना 17 हो जाएगा, इन टू जो होता है D W by D tau हो गया, ठीक है। तो आप जब इस वैल्यू को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका कितना आएगा eleven six nine point nine four minus zero point two nine equal to, जब इसे सॉल्व करोगे तो आपका आएगा one zero five seven point one four plus D W by D tau होगा। देन इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपका आएगा one one six nine point six five होगा। देन ये कितना होगा one zero five seven point one four plus D W by D tau. Then इससे सब्ट्रैक्ट करोगे eleven six nine six nine जो होता है eleven six nine six five minus ten five seven point one four तो और equal to D W by D tau. Then इसको सॉल्व करोगे तो आपका आ जाएगा D W by D tau equal to one one two point five one kilo watt work आपका निकल आएगा। ओके, थैंक यू। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे देन लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Okay, thank you.